Hello everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये NCERT History का डिस्कशन है और आज से हम लोग आधुनिक विश्व यानी world History को DISCUSS करेंगे। world History स्टार्ट कर रहे हैं। world History में किस किस टॉपिक को कवर किया जाएगा एक बार देख लेते हैं। तो देखिए, world History में सबसे पहले पुनर्जागरण के बारे में हम लोग अच्छे से DISCUSS करेंगे। इसके बाद धर्म सुधार आंदोलन, नए देशों की खोज और व्यापार के संदर्भ में पूंजीवाद और औद्योगिक क्रांति, अमेरिकी क्रांति, फ्रांस की क्रांति, प्रथम विश्व युद्ध, रूसी क्रांति, दो विश्व युद्धों के बीच की दुनिया, संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ तथा जापान के संदर्भ में DISCUSS करेंगे। यूरोपीय परिदृश्य और द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में अच्छे से DISCUSS करेंगे। जो आज का टॉपिक है अध्याय 49 पुनर्जागरण। तो पुनर्जागरण को इस अध्याय में हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। देखिए, Renaissance का शाब्दिक अर्थ होता है पुनर्जन्म, याद रखिएगा। सीमित अर्थ में इस शब्द का प्रयोग यूनान और रोम की प्राचीन सभ्यता के ज्ञान विज्ञान के प्रति पुनः पैदा हुई रुचि के लिए होता है। शास्त्रीय ग्रंथों के अध्ययन तथा यूनान और रोम की सभ्यताओं की अन्य उपलब्धियों ने यूरोपवासियों को बहुत प्रभावित किया। पुनर्जागरण मात्र प्राचीन ज्ञान, प्राचीन यूनान और रोम की उपलब्धियों की बढ़ती जानकारी तक सीमित नहीं था, बल्कि इसका संबंध कला, साहित्य, धर्म, दर्शन, विज्ञान और राजनीति के क्षेत्र में हुए परिवर्तन से भी था। पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली में हुआ था, याद रखिएगा। इसका एक अत्यंत महत्वपूर्ण कारण यह था, महत्वपूर्ण कारण क्या था, वो ये था कि यूरोप और पूर्व के देशों के मध्य हुए व्यापार के पुनरुत्थान ने इटली के शहरों को सर्वाधिक संपन्न बना दिया था। यह संपूर्ण व्यापार लगभग पूर्णतः इटली के शहरों के नियंत्रण में था। सोलहवीं सदी में इटली के अधिकांश भाग पर पांच प्रमुख राज्यों का नियंत्रण था। ये पांच राज्य कौन-कौन से थे? मिलान था, वेनिस, फ्लोरेंस, नेपल्स और चर्च। याद रखिएगा, ये पांच राज्य थे मिलान, वेनिस, फ्लोरेंस, नेपल्स और चर्च। इटली के शहरों का विकास सामंती नियंत्रण से मुक्त वातावरण में हुआ था। इस आजादी ने चिंतन और साहस की भावना को प्रोत्साहन दिया था। इटली के इन राज्यों के शासक ज्ञान, विज्ञान और कला के संरक्षक थे। यूरोप के बौद्धिक और सांस्कृतिक जीवन पर सदियों तक कैथोलिक चर्च का प्रभुत्व रहा था, परंतु पुनर्जागरण ने चर्च के इस प्रभुत्व को कमजोर बना दिया था। इसके बाद मानवतावाद के बारे में DISCUSS कर लेते हैं, ह्यूमनिज्म के बारे में देख लेते हैं। पुनर्जागरण की विचारधारा की मुख्य विशेषता मानवतावाद थी। यह पुनर्जागरण का केंद्र बिंदु था। बुनियादी तौर पर इसने दैवीय और पारलौकिक के स्थान पर मानवीय तथा प्राकृतिक सत्ता को महत्व प्रदान किया। यानी दैवीय शक्ति जो था और पारलौकिक के बारे में जो है ज्यादा महत्व नहीं दिया गया, मानवीय और प्राकृतिक सत्ता को ज्यादा महत्व दिया गया। मानवतावाद एक ऐसी विचारधारा थी जिसमें मानव का गुणगान किया गया, उसकी सार्वभौम मान मर्यादा पर बल दिया गया, उसकी अपार सृजन शक्ति में अटूट आस्था व्यक्त की गई तथा व्यक्ति के स्वतंत्र व व्यक्ति के अधिकारों की जो है घोषणा की गई। याद रखिएगा। अगर बात करें तो देखिए इसका सरोकार सभी तरह के संसारिक सुख दुख भोगने वाले मानव से था। इसमें धार्मिक आडंबरों का विरोध किया गया और जो धार्मिक आडंबर थे, मतलब जो कह सकते हैं कि जो पाखंड टाइप का था, इनका विरोध किया गया। मानव के सुख भोग के अधिकार और संसारिक इच्छाओं और आवश्यकताओं के पूर्ति किए जाने को अत्यधिक समर्थन दिया। इसमें दैवीय और पारलौकिक तत्वों के स्थान पर मानवीय और इहलौकिक तत्वों को महत्व दिया गया। यानी दैवीय शक्ति जो मतलब कि दैवीय शक्ति में जो विश्वास था इसको मतलब कि इग्नोर कर दिया गया, पारलौकिक तत्वों को मतलब हटा दिया गया और इन दोनों के स्थान पर मानवीय, मानव के बारे में और इहलौकिक यानी इस युग में जो चीजें हो रही हैं इन तत्वों को यानी इस पृथ्वी के चीजों को जो है ज्यादा महत्व दिया गया। और इसने मानव से आग्रह किया कि वह चर्च के द्वारा परिणित परलोक की चिंता जो है छोड़कर इसी धरती पर सुख प्राप्त करने का प्रयास करे। तो परलोक में मरने के बाद क्या होगा इसकी चिंता को छोड़ दिया जाए और धरती की जो सुख है इसको प्राप्त करने का प्रयास किया जाए। तो ये चीजें थी इसमें। पंद्रहवीं सदी के इतावली मानवतावादी, याद रखिए इतावली मानवतावादी पिको डेला मिरांडोला ने अपने लेखन में पुनर्जागरण के इस विश्वास को व्यक्त किया कि मानव एक महान चमत्कार है, एक अद्भुत है। उन्होंने लिखा कि मनुष्य से अधिक अद्भुत कुछ भी नहीं है। पुनर्जागरण काल के व्यक्ति ज्ञान के भूखे थे, ज्ञान के लालसा में ये लिप्त थे। उन्होंने अनुभव किया कि मनुष्य का जीवन जो है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। साहित्य और इतिहास को अब जो है मानविकी कहा जाने लगा। इनका उद्देश्य मुख्य रूप से मानव के इस संसार के क्रियाकलापों को समझना था, न कि मृत्यु के उपरांत के जीवन को। तो संसार के मानव के इस संसार के क्रियाकलापों को समझना था, न कि मरने के उपरांत जो जीवन है उसके बारे में समझना। तो ज्यादा जो जोर दिया गया इस पृथ्वी पर जो चीजें हैं, जो भोग विलास की वस्तुएं हैं, इसका उपयोग किया जाए, ज्ञान को जो है प्राप्त किया जाए, ज्ञान की खोज की जाए, न कि मरने के बाद जो है उसमें अपना जीवन को व्यतीत करने में समाप्त कर दी जाए। पुनर्जागरण काल के कलाकारों ने अपने विषय तो बाइबल से लिया, लेकिन मानव का चित्रण समस्त पार्थिव सौंदर्य और ओज के साथ किया। तो इनका जो विषय था बाइबिल से लिया, लेकिन मानव का जो चित्रण है वो समस्त पार्थिव सौंदर्य और ओज के साथ किया। इसके बाद कला और स्थापत्य के बारे में जो है हम लोग देख लेते हैं, आर्ट एंड आर्किटेक्चर के बारे में इंपॉर्टेंट है। पुनर्जागरण काल के कलाकारों ने बाइबिल के विषय का तो उपयोग किया, लेकिन इन विषयों की उन्होंने जो व्याख्या की उसमें परंपरागत धार्मिक दृष्टिकोण को नहीं अपनाया गया। कला ने अब एक ऐसी स्वतंत्र गतिविधि का स्वरूप प्राप्त किया था जो मध्य युग में कहीं दिखाई नहीं देती थी। पुनर्जागरण काल में कलाकार की अपनी स्वतंत्र पहचान बनी, उसकी अपनी शैली थी और उसे समाज में अत्यधिक सम्मान मिला। पुनर्जागरण काल के सभी कला रूपों में सबसे ज्यादा विकास चित्रकला का हुआ था। किसका? चित्रकला का। चित्रकला और मूर्तिकला के बारे में हम लोग देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, पहला नाम आता है Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci ये मूर्तिकार, चित्रकार और कलाकार थे। इनकी जो कृति है the last सपर और मोनालिसा, मोनाला, मोनालिसा से ये बहुत ज्यादा विख्यात हुए। चित्रकला प्रकृति की नकल थी, कलाकार प्रेरित रचनाकार था। इसके बारे में विस्तार दिया गया है। इसके बाद दूसरा नाम आता है माइकल एंजेलो का। माइकल एंजेलो ये मूर्तिकार और चित्रकार थे। इनका जो कृति है डेविड पिएता सिस्टीन चापेल में चित्र, और विस्तार में अगर देखें तो मानवीय रूप की उपस्थिति, शक्ति और विलक्षणता को बता रही थी। राफेल, तीसरा नाम आता है राफेल का। राफेल चित्रकार थे और कृति है सिस्टीन चापेल में चित्र मैडोना और चिरगी। पोप की सेवा में कार्य या चित्र बुद्धि और प्रतिष्ठा को प्रदर्शित करता है। विस्तार के संदर्भ में भी आप देखिएगा। इसके बाद है लोरेंजो घिवर्टी। लोरेंजो घिवर्टी ये मूर्ति, मूर्तिकार थे और कृति है फ्लोरेंस स्थित बैप्टिस्ट्री के लिए दो कांस्य दरवाजे, और यह दरवाजा स्वर्ग द्वार के, स्वर्ग द्वार के जो है समान था। पांचवा नाम आता है डोनेटेलो। डोनेटेलो ये मूर्तिकार थे और डेविड, डेविड की कांस्य प्रतिमा सेलिन गोलियत के शरीर के ऊपर विजय चिन्ह इनकी कृति है। और कला के क्षेत्र में प्रथम नग्न मूर्ति जो तेरह फुट लंबी थी यह मानवीय रूप की सुंदरता को जो है दर्शाती है। तो याद रखिएगा, जो चित्रकला और मूर्तिकला से संबंधित जो नाम है, जो व्यवसाय है, जो उनकी कृति है, ये सभी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक दो बार आप रिवीजन कीजिएगा। पुनर्जागरण काल के कलाकार कला को जीवन का प्रतिरूप समझते थे। इसके लिए प्रकृति और मानव, प्रकृति व मानव, पर्वत, पेड़ पौधे, पशुओं और मानव की शरीर संरचना का गहन अवलोकन करना आवश्यक था। कलाकारों ने प्रकाशिकी तथा ज्यामिति का अध्ययन किया और अपने चित्रों में प्रक्षेपों का भी प्रयोग किया। उन्होंने मानव के हाव भाव की आंतरिक व्यवस्था को समझने के लिए शरीर रचना विज्ञान का अध्ययन किया। संसार की महानतम प्रतिभा लियोनार्डो दा विंची ने न केवल मानव शरीर की रचना का गहन अध्ययन किया, बल्कि हलचलों को व्यक्त करने के लिए जानने का प्रयास किया कि हलचलों के दौरान शरीर के विभिन्न अवयव किस तरह का आकार ग्रहण करते हैं। आप समझ सकते हैं कि किस स्तर पे जो है कला को महत्व दिया गया। कला से इंद्रिय सुख प्राप्त करना कला का न्यायोचित उद्देश्य माना गया। पुनर्जागरण के कलाकारों ने मानव के धार्मिक पहलुओं के बजाय उसके भौतिक पहलुओं पर ध्यान दिया। धार्मिक पहलू के बजाय जो भौतिक पहलुआ हैं, जो भौतिक पहलू थे, इन पहलुओं पर ज्यादा ध्यान दिया गया। पुनर्जागरण काल के कलाकारों की कृतियों में जो परिपूर्णता थी वह महज दैवीय नहीं बल्कि मानवीय भी थी। तो याद रखिएगा, पुनर्जागरण की चेतना की पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के जिन तीन कलाकारों की कृतियों में देखने को मिलती है, ये नाम है Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल। तीनों का नाम याद रखिएगा। लियोनार्डो दा विंची ये बहुमुखी प्रतिभा के व्यक्ति थे, ठीक है, और ये चित्रकार, मूर्तिकार, यंत्रविद, वैज्ञानिक, दार्शनिक, कवि और गायक आदि अनुभवों से ये परिपूर्ण थे। उन्होंने एक हवाई जहाज का मॉडल भी बनाया था। उनके दो सर्वाधिक प्रसिद्ध जो चित्र है, द लास्ट सपर यानी अंतिम भोज और मोनालिसा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहां से कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। एक मूर्तिकार के रूप में माइकल एंजिलो की प्रतिभा जो है यूनानी मूर्तिकारों के टक्कर की थी, बराबरी की थी। वे एक श्रेष्ठ चित्रकार और वास्तुविद थे। उनके सर्वश्रेष्ठ चित्र वेटिकन के सिस्तीन गिरजाघर की छत पर अंकित है। इनके द्वारा निर्मित चित्रों में जैसे कि द लास्ट जजमेंट यानी अंतिम न्याय, द फॉल ऑफ मैन यानी मानव का पतन, इसकी गणना संसार की सर्वाधिक प्रसिद्ध कृतियों में की जाती है। राफेल भी इटली के चित्रकार थे तथा लियोनार्डो दा विंची और माइकल एंजिलो के समकालीन थे। उनकी सर्वश्रेष्ठ कृति जो है, याद रखिएगा, जो सर्वश्रेष्ठ कृति है राफेल का, यीशु मसीहा की मां मरियम का चित्र। राफेल की गणना संसार के सर्वश्रेष्ठ चित्रकारों में की जाती है। पुनर्जागरण काल की मूर्तिकला में मोटे तौर पर वैसा ही परिवर्तन हुआ जैसा कि चित्रकला में हुआ। पुनर्जागरण काल की मूर्तिकला की मुख्य विशेषता यह है कि अब मुक्त रूप से खड़ी मूर्ति जो है बनने लगी। खड़ी मूर्ति चित्रकला की तरह शारीरिक रचना से त्वचा संबंधित नए ज्ञान ने और सौंदर्य के नए मापदंडों ने मूर्तिकला को प्रभावित किया। पुनर्जागरण काल का साहित्य, इसके बारे में देख लेते हैं। इस काल में जनता की क्षेत्रीय तथा देसी भाषाओं का साहित्य लेखन में उपयोग होने लगा। सदियों तक शास्त्रीय और साहित्यिक ग्रंथ लैटिन भाषा में लिखे जाते रहे। पुनर्जागरण काल में यूरोपीय भाषाओं का साहित्यिक भाषाओं के रूप में उदय हुआ और इनका विकास आरंभ हुआ। पुनर्जागरण काल के लेखकों को लैटिन तौर पर अगर बात करें तो पुनर्जागरण काल के लेखकों को लैटिन पर जो है और यूरोप की दूसरी शास्त्रीय भाषा ग्रीक पर अधिकार जो है प्राप्त था। तो लैटिन और यूरोप की दूसरी जो शास्त्रीय भाषा था वो ग्रीक, ग्रीक था और इन दोनों पर इनका अधिकार प्राप्त था। इसके बाद अगर बात करें तो साहित्य के, साहित्य के बारे में देख लेते हैं, लिटरेचर। तो पूरी डेटा जो है एक बार अच्छे से एनालिसिस करके आगे बढ़िएगा। देखिए पहला नाम आता है मैकियावेली का। इनका व्यवसाय क्या था? ये राजनीतिक लेखक थे। द प्रिंस इनका कृति है। शासकों के निर्देश के लिए राजनीतिक अवधारणा इनका विस्तार। दांते ये कवि थे। डिवाइन कॉमेडी इनका कृति है। यह एक महाकाव्यात्मक कविता जिसमें देश के प्रति प्रेम तथा समकालीन, याद रखिएगा समकालीन इटली के सामाजिक और धार्मिक जीवन का इसमें वर्णन मिलता है। तीसरा नाम आता है पेट्राक का। पेट्राक विद्वान मानवतावाद का इन्हें जनक कहा जाता है और इनका व्यवसाय था ये, मानवतावाद का ये जनक थे। कृति क्या थी? तो कैंजोनीरे, कैंजोनीरे जीवन के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक पहलुओं का इन्होंने जो है आ, मतलब कि वर्णन किया। इसके बाद नेक्स्ट नाम है बोकासियो का। बोकासियो इनका व्यवसाय था गद्य लेखक, ये गद्य लेखक थे, इटालियन गद्य का ये जनक है। और कृति है डी कैमरून, डी कैमरून। देखिए एक समान उपन्यास का संग्रह जिनमें नैतिकता और गुणों का उजागर किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट नाम है जियोफेरी चासर का। कवि अंग्रेजी पद का ये जनक है, ये कवि थे और अंग्रेजी पद का ये जनक माने जाते हैं। इनकी जो कृति है the Canterbury Tales, the Canterbury Tales और जो विस्तार है केंद्रीय चरित्र के द्वारा सामाजिक, धार्मिक और नैतिक मुद्दों को उजागर करना जो उसने अपनी लंबी यात्रा में प्राप्त किया था। इसके बाद नेक्स्ट नाम है थॉमस मूर का। ये गद्य लेखक थे। इनकी जो कृति है यूटोपिया, और याद रखिएगा जो इनका विस्तार है एक आदर्श समाज जहां कोई शोषण और वर्ग भिन्नता न हो। इसके बाद विलियम शेक्सपियर, ये नाटकार, रंगकर्मी और कवि थे, तीनों थे। और इनकी जो कृति है याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, यहां से कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। इनकी जो कृति है जूलियस सीजर, मैकबेथ और हेमलेट। देखिए इनका जो अगर बात मतलब कि किया जाए तो इनका जो विस्तार है मानवीय संबंधों, विरोधों और निदानों पर आधारित नाटकों की रचना करना। जॉन मिल्टन ये कवि थे, पैराडाइज लॉस्ट इनकी कृति है, शैतान का पतन और ईश्वर के साथ उसका संघर्ष इनकी विस्तार है। मॉन्टेग्यू ये निबंधकार थे, निबंध को लिखते थे और इनकी जो कृति है एसेज, ये निबंध था। और विस्तार क्या है तो प्राधिकार के विरुद्ध लेखन जिसमें अतीत के दुख और मानव के वास्तविक जीवन का अनुभव शामिल है। इसके बाद है सर्वेंटिस, सर्वेंटिस ये लेखक थे और इनकी कृति है डॉन, याद रखिएगा, डॉन क्यूजेट, क्यूजेट, डॉन क्यूजेट, और इनकी जो विस्तार है साहसी मूल्यों या सामंती मूल्यों का उपहास करना और उपलब्धियों के संबंध में चर्चा करना। देखिए, अगर बात किया जाए तो यूरोप की एक आधुनिक भाषा में लिखी गई पहली महत्वपूर्ण कृति दांते की डिवाइन कॉमेडी है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो डिवाइन कॉमेडी किसकी कृति है? तो दांते की। इस काल में ईसाई कहानियों और धर्मशालाओं की काफी चर्चा है। महान लेखक पेट्रार्क ने पेट्रार्क ने भी दांते का अनुसरण किया। इतिहासकार उन्हें मानवतावाद का संस्थापक मानते हैं। पुनर्जागरण के उत्तरी यूरोप के लेखकों में एक प्रमुख लेखक हॉलैंड निवासी इरास्मस थे। कौन? इरास्मस, जिन्होंने चर्च की बुराइयों की आलोचना की थी। फ्लोरेंस के इतिहासकार मैकियावेली को आधुनिक राजनीति दर्शन का पिता कहा जाता है। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का पिता किसको? मैकियावेली को, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। देखिए, उसने अपनी कृति the Prince में उस राज की नई धारणा प्रस्तुत की जो यूरोप में उदित हो रहा था, मतलब कि जन्म ले रहा था। मैकियावेली ने राज को स्वतंत्र और सर्वसत्ता संपन्न माना और कहा कि धार्मिक मामले राजनीतिक मामलों से अलग रखे जाने चाहिए। जो धार्मिक मामले हैं वो राजनीतिक मामले से अलग होने चाहिए, अलग रखे जाने चाहिए। अंग्रेजी कवि और नाटकार विलियम शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर ने अपनी कृतियों में मानव के सभी संभव भावों और उसकी क्षमताओं व दुर्बलताओं का जो है विवेचना किया है। तो स, जो सभी संभव भाव हैं, जो उसकी क्षमता है, जो उसकी कमजोरी है, इन सभी का इसने विवेचन किया है। फ्रांस के लेखक रैबेल ने धर्मशास्त्र और चिकित्सा शास्त्र का अध्ययन किया था। उसने अपनी बुद्धि और अपने व्यंग का प्रयोग जो है फलित ज्योतिष की मान्यताओं तथा अंधविश्वासों के विरुद्ध, फलित ज्योतिष की मान्यताओं और अंधविश्वासों के विरुद्ध, याद रखिएगा, किया। और उसने दो प्रसिद्ध ग्रंथों के नाम पेंटाग्रुअल एवं गर्गातुआ, दो ग्रंथ जो है पेंटाग्रुअल और गर्गातुआ है, जो वस्तुतः मध्ययुगीन आख्यानों के दो दैत्यों के नाम हैं। इसके बाद मुद्रण कला का आविष्कार, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, पंद्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में इस आविष्कार का श्रेय गुटेनबर्ग और कैस्टर को दिया जाता है। किसको? गुटेनबर्ग और कैस्टर को। अत्यधिक छपाई के कारण पुस्तकें पर्याप्त मात्रा में लोगों के लिए उपलब्ध हो गई थी। पहली मुद्रित पुस्तक गुटेनबर्ग की बाइबल थी जो चौदह सौ छप्पन ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, याद रखिएगा।
मुद्रण के आविष्कार के पहले पुस्तक हस्तलिपियों के रूप में होती थी। पढ़ने वाले लोग इन हस्तलिपियों को बड़ी कठिनाई से प्राप्त कर पाते थे। अनुमान लगाया गया है कि पंद्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में यूरोप में करीब कुल जो है एक लाख हस्तलिपियां उपलब्ध थी। हस्तलिपियां मतलब हाथ से लिखी गई पुस्तकें, मतलब पुस्तक नहीं था वो लिपियां थी। और मुद्रण के आविष्कार के बाद 50 साल की अवधि में पुस्तकों की संख्या 90 लाख पर पहुंच गई और यह एक महत्वपूर्ण परिवर्तन था। पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य में जर्मनी में गुटेन की नामक व्यक्ति, गुटेन की इस नामक व्यक्ति ने, गुटेन की नामक व्यक्ति ने एक ऐसी टाइप मशीन का आविष्कार किया जिसने छपाई के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन लाया। इसके बाद आधुनिक विज्ञान का आरंभ देख लेते हैं। पुनर्जागरण के साथ आधुनिक विज्ञान का भी आरंभ हुआ। मध्ययुगीन यूरोप के बौद्धिक जीवन पर चर्च का आधिपत्य था। मध्ययुगीन यूरोप की मान्यताओं के अनुसार किसी भी विचार को तब तक सत्य नहीं माना जा सकता था जब तक वह धर्म ग्रंथों से या चर्च से अथवा चर्च के द्वारा स्वीकृत प्राचीन दार्शनिकों के विचारों से समर्थित न हो। पुनर्जागरण काल के विचारों ने ऐसे प्राधिकार में आंख बंद करके विश्वास करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि बाहर निकलकर और प्रकृति की पुस्तक का अध्ययन तथा अन्वेषण करके ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, न कि महज चिंतन करने से। पुनर्जागरण काल की आरंभिक वैज्ञानिक उपलब्धियां खगोल विज्ञान के क्षेत्र से संबंधित है। पोलैंडवासी विद्वान कोपरनिकस ने, जो अनेक वर्षों तक इटली में रहा, इन्होंने प्रतिपादित किया कि पृथ्वी अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है और सूर्य की परिक्रमा करती है। तो कोपरनिकस का नाम याद रखिएगा। इन्होंने यह बात कही कि पृथ्वी जो है अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है और सूर्य की परिक्रमा करती है। यह पुरानी परंपरा से एकदम भिन्न विचार था। एक हजार से भी अधिक साल तक यह मान्यता जो है प्रचलित थी कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है। कोपरनिकस का ग्रंथ खगोलीय पिंडों के परिभ्रमण पर विचार 1543 ईस्वी में प्रकाशित हुआ और उसी वर्ष उनकी मृत्यु हो गई। कोपरनिकस के सिद्धांत की पुष्टि बाद में गैलीलियो ने की। कोपरनिकस के ग्रंथ के प्रकाशन के लगभग आधी सदी के बाद 1600 ईस्वी में, याद रखिए, जियोर्डानो ब्रूनो, जियोर्डानो ब्रूनो को धर्म विरोध के आरोप में खूंटे से बांधकर जिंदा जला दिया गया, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए, विश्व संबंधी नई धारणा की निर्णायक पुष्टि दूरबीन के आविष्कार से संभव हुई। दूरबीन को उस युग का महानतम वैज्ञानिक उपकरण माना जाता है। गैलीलियो ने अपनी दूरबीन से औका, सॉरी, जो गैलीलियो है, गैलीलियो ने अपने दूरबीन से आकाश के पिंडों का अवलोकन किया। उसके अवलोकनों से कोपरनिकस के सिद्धांत की पुष्टि हुई। रूढ़िवादी विचारों के खंडित करने के आरोप में बुढ़ापे में गैलीलियो पर मुकदमा चलाया गया और उसे धर्म विरोधी घोषित कर दिया गया।
जर्मनी के वैज्ञानिक केपलर ने गणित की सहायता से स्पष्ट किया कि ग्रह किस प्रकार सूर्य की परिक्रमा करते हैं। सर आइजैक न्यूटन ने केपलर के कार्य को आगे बढ़ाया। गणित की सहायता से न्यूटन ने सिद्ध कर दिया, न्यूटन ने प्रूव्ड कर दिया कि सभी खगोलीय पिंड गुरुत्वाकर्षण के नियमों के अंतर्गत जो है यात्रा करते हैं। 1543 ईस्वी में बेल्जियम वासी वैज्ञानिक वेसोलियस, याद रखिएगा ये बेल्जियम के थे, बेल्जियम वासी वैज्ञानिक वेसोलियस ने अपना सचित्र ग्रंथ द ह्यूमनी कॉर्पोरिस, याद रखिएगा इनकी जो वेसोलियस की जो सचित्र ग्रंथ था द ह्यूमनी कॉर्पोरिस फाब्रिका प्रकाशित किया। यह ग्रंथ मानव शरीर के उनके विच्छेदन कार्य पर आधारित था। इस ग्रंथ में पहली बार मानव शरीर की रचना क्रिया के बारे में जो है पूर्ण जानकारी जो देखने को मिलती है। वेसोलियस को आधुनिक मानव शरीर का पिता स्वीकार किया गया। जो वेसोलियस थे इनको आधुनिक मानव शरीर का पिता स्वीकार किया गया। स्पेनवासी वैज्ञानिक सर्वेंटिज ने एक ग्रंथ प्रकाशित करके उसमें रक्त परिसंचरण के बारे में जानकारी दी। रक्त परिसंचरण की सतत प्रक्रिया यानी रक्त का हृदय से शरीर के सभी अंगों में पहुंचना फिर वापस लौटना, इसका पूर्ण वितरण मतलब कि 1610 ईस्वी में पोलैंड वैज्ञानिक विलियम हार्वे ने प्रस्तुत किया। इसके बाद देखिए विज्ञान और गणित, साइंस एंड मैथमेटिक्स, इसके बारे में देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पहला नाम आता है निकोलस कॉपरनिकस का। ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने क्या अन्वेषण किया, इन्होंने सिद्ध किया कि पृथ्वी गोल है तथा पृथ्वी, चंद्रमा और ग्रह अन्य सूर्य की परिक्रमा करते हैं। निकोलस कॉपरनिकस का नाम याद रखिएगा। जोहान्स केपलर, ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने सिद्ध किया कि पृथ्वी और दूसरे ग्रह सूर्य के चारों ओर वृत्ताकार पथ में नहीं बल्कि अंडाकार यानी दीर्घ वृत्ताकार पथ में परिक्रमा करते हैं। इसके बाद गैलीलियो गैलीली, ये वैज्ञानिक थे, इन्होंने सिद्ध किया कि गिरते हुए वस्तुओं की गति उसकी दूरी पर निर्भर करती है, न कि उसके वजन पर। इसने थर्मामीटर और हाइड्रोस्टैटिक्स संतुलन की खोज की। सर आइजैक न्यूटन ये वैज्ञानिक थे और इन्होंने सार्वभौमिक गुरु सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इसके बाद विलियम हार्वे, ये जीव वैज्ञानिक थे और इनका जो अन्वेषण था मानव शरीर में रक्त परिसंचरण का विस्तार से वर्णन करना। इसके बाद एडमंड हिलेरी, ये खगोल शास्त्री थे और धूमकेतु के कक्षा की गणना की, जो धूमकेतु की जो ऑर्बिट था, कक्षा था, इसकी गणना की, साथ ही इसकी वापसी के वर्षों को भी गणना की और इसके बाद इनके द्वारा खोजे गए धूमकेतु को हेली नाम दिया गया। इसके बाद रेने डिस्कार्टेस, रेने डिस्कार्टेस ये गणितज्ञ थे, इन्होंने विश्लेषणात्मक ज्यामिति का प्रतिपादन किया। विश्लेषणात्मक ज्यामिति याद रखिएगा। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में धर्म सुधार आंदोलन के संदर्भ में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।